नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ class12 के स्टूडेंट्स के लिए बंगाल चित्रशैली एक परिचय चैप्टर नंबर 6 का सॉल्यूशन। जैसे कि दोस्तों paintingsubject के सॉल्यूशन बहुत जल्दी से नहीं मिलते हैं, सैम्पल पेपर भी, अ, मार्केट में अवेलेबल नहीं है और डीओई का कोई सैम्पल पेपर भी हमारे पास नहीं है, ना ही कोई स्टडी मटेरियल है। सिर्फ कुछ बुक्स हैं जो, अ, कुछ पब्लिशर्स ने, अ, पब्लिश की हुई हैं, जिनके माध्यम से हम इस सब्जेक्ट को पढ़ते हैं। तो ऐसे में ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो बने रहें मेरे साथ। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। बंगाल चित्रशैली का उदय कब और कैसे हुआ? बंगाल चित्रशैली का उदय 20वीं शताब्दी में आरंभ हुआ। इस समय राष्ट्रवादी आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों व विद्यार्थियों ने ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध न केवल आवाज़ बुलंद की, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को अलग करने लगे। अब उसके स्थान पर भारतीय कला की समृद्ध परंपरा एवं मूल्यों को फिर से सम्मान की दृष्टि से देखा जाने लगा। और दोस्तों ये किस कारण हुआ? बंगाल चित्रशैली के उदय होने के कारण। संकट की इस घड़ी में कुछ ख्याति कलाकार सामने आए, जिसमें इस परंपरा के अग्रणी कलाकार रहे अवनींद्रनाथ टैगोर। उनके इस प्रयास में कलकत्ता के सरकारी कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर ई वी हवेल ने उनका सहयोग किया। दोस्तों याद रहे, अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्रशैली का प्रणेता कलाकार भी कहा जाता है और ई वी हवेल ने बंगाल चित्रशैली का उदय होने में प्रेरणा प्रदान की थी अवनींद्रनाथ टैगोर को। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो बंगाल चित्रशैली की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित हैं, जिसमें से फर्स्ट नंबर पर आ जाती है वॉश पद्धति का प्रयोग। मार्क कर लेते हैं दोस्तों। तो वॉश पद्धति क्या होती है, मैंने पहले भी बताया है। तो ये जापानी कला है मुख्यतः, जो कि जितनी बार हम, अ, शीट पर कलर लेते हैं नया, उतनी बार उस शीट को हमें वॉश करना पड़ता है पानी से, और फिर जब वो सूख जाती है फिर दूसरा कलर उठाते हैं। तो, अ, यह बंगाल चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है और ये मूलतः जापान की कला है। बंगाल चित्रशैली में सबसे पहले वॉश चित्रण पद्धति का प्रयोग किया गया था। सेकंड जो हमारी विशेषता होगी बंगाल चित्रशैली की वो है रेखांकन। बंगाल शैली का रेखांकन भारतीय कला पर आधारित है, जैसा कि अजंता, एलोरा, राजस्थानी एवं मुगल कला में देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ की जो रेखाएं हैं वो हमारी पारंपरिक कलाओं से, अ, प्रभावित हैं।
थर्ड पॉइंट है हमारा विषय। कौन से विषयों पर बंगाल चित्र शैली में चित्रांकन हुआ? तो कलाकार ने अपने पसंद के विषयों पर चित्रांकन किया, परंतु उनकी जो शैली थी वो भारतीय रही। फोर्थ पर आ जाएगा अपना बंगाल चित्र शैली पर प्रभाव कौन सी कला का रहा? तो अजंता, राजस्थानी एवं मुगल कला का प्रभाव हमें बंगाल चित्र शैली पे देखने मिलता है। फिफ्थ है हमारा रंग। बंगाल चित्र शैली में जल रंगों का प्रयोग किया गया है। यहाँ तक कि जो वॉश चित्रण पद्धति है उसमें भी रंगांकन के लिए जल रंग ही प्रयोग में लाए गए हैं। तो यहाँ पर बंगाल चित्र शैली की पांच विशेषताओं के बारे में हमने बात की है। क्वेश्चन नंबर तीन पर आ जाते हैं, बंगाल चित्र शैली के अग्रणी चित्रकार कौन से थे? तो बंगाल चित्र शैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं तो प्रणेता ही रहे हैं सबसे पहले तो अवनींद्रनाथ टैगोर और फिर नंदलाल बोस, असित कुमार हालदार, क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, देवी प्रसाद राय चौधरी। दोस्तों देवी प्रसाद राय चौधरी मूर्तिकार हैं। ए आर चुगताई जिनका पूरा नाम है अब्दुल रहमान चुगताई और के वेंकटप्पा, ये बंगाल शैली के प्रमुख अग्रणी कलाकार रहे हैं। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे, बंगाल कला शैली के विकास में अवनींद्रनाथ टैगोर की भूमिका पर प्रकाश डालिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। अवनींद्रनाथ टैगोर को बंगाल चित्र शैली का प्रणेता कहा जाता है अथवा पिता भी कहा जाता है। प्रणेता पिता एक ही बात होती है दोस्तों। तो बंगाल चित्रशैली का आरंभ इन्होंने किया था बीसवीं शताब्दी में और डॉक्टर ई वी हवेल की प्रेरणा से किया था। और उस दौरान भारत में राष्ट्रवादी कला आंदोलनों के चलते भारतीय चित्रकारों, भारतीय कला को हीन दृष्टि से देखा जा रहा था। इसका प्रमुख कारण भारत पर ब्रिटिश कंपनी का प्रभुत्व था। ऐसे में अवनींद्रनाथ टैगोर एवं उनके साथी कलाकार वही सब जो हमने अभी ऊपर पढ़े हैं। कलाकारों ने न केवल ब्रिटिश कला अकादमी के क्रियाकलापों के विरुद्ध आवाज को बुलंद किया, बल्कि पश्चिमी यथार्थवाद की प्राणहीन कला शैली का अंधानुकरण करने से भी अपने आप को रोकने लगे। इस समय doctor E V Havell Calcutta, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये वन वर्डेड क्वेश्चन में आ सकता है। तो doctor E V Havell Calcutta कला विद्यालय के प्राचार्य प्रोफेसर थे। उन्होंने इस सब में अवनींद्रनाथ टैगोर व साथी कलाकारों को संपूर्ण सहयोग प्रदान किया था। बंगाल शैली की सर्वप्रमुख विशेषता वॉश चित्रण पद्धति से भी भारतीय कलाकारों का परिचय अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही कराया था। बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनी, ये एक क्वेश्चन भी वन वर्डेड आ सकता है या ऑब्जेक्टिव टाइप आ सकता है, तो याद कर लें आप इसे कि बंगाल चित्रशैली की कला परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर ने 1919 ईस्वी में शांति निकेतन में, शांति निकेतन एक विद्यालय था जिसके अंदर कला भवन की स्थापना की थी और विद्यार्थियों को भारतीय कला की शिक्षा देने एवं प्रचार प्रसार करने का कार्य आरंभ किया था।
दोस्तों, इसी के साथ आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। प्रोफेसर ई वी हवेल का भारतीय आधुनिक कला के विकास में क्या योगदान रहा? तो भारतीय आधुनिक कला के विकास में प्रोफेसर ई वी हवेल का प्रमुख स्थान है। इन्होंने ही अवनींद्रनाथ टैगोर को भारतीय कला को प्रोत्साहन देने एवं कला को आगे बढ़ाने की प्रेरणा दी थी। इन्होंने ब्रिटिश कला अकादमी एवं कंपनी शैली के बहिष्कार के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर को प्रेरित किया था एवं भारतीय कला की मौलिकताओं पर आधारित कला का निर्माण करने की प्रेरणा भी ई वी हवेल ने ही दी थी, जिसके परिणामस्वरूप बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बंगाल चित्र शैली का जन्म हुआ, जो कि भारतीय कला एवं विषयों की मौलिकताओं से परिपूर्ण है। दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो मेरी खत्म होती है। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। आपका चैप्टर नंबर सिक्स का सॉल्यूशन अब आप लोग अपना, अपने पास नोट करके रख लें, मेरी वीडियो को देखते रहें, याद करते रहें। एग्ज़ाम के आने वाले समय में ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बने रहें मेरे साथ। धन्यवाद दोस्तों।